नमस्कार, आप देख रहे हैं capital TV और मैं हूं आपके साथ पारुल त्रिपाठी। Assam के Barpeta में हिमंता सरकार ने अट्ठाईस घुसपैठियों को ट्रांजिट भेज दिया था और तब से लेकर घुसपैठिए लगातार हेडलाइंस का हिस्सा बने हुए हैं। Himanta Biswa Sarma ने घुसपैठियों के खिलाफ जो मिशन चला रखा है उसका असर देश के दूसरे राज्यों में भी नजर आ रहा है। अब Odisha के मोहन मांझी सरकार ने भी घुसपैठियों की पहचान करने के लिए एक अभियान की शुरुआत कर दी है। अब Odisha में घुसपैठिए बच नहीं पाएंगे। क्या है सीएम मोहन मांझी का प्लान, सब कुछ आपको विस्तार से बताएंगे आज की स्पेशल स्टोरी में। चलिए शुरू करते हैं।
क्या है मोहन मांझी का प्लान?
Odisha के तीस में से तकरीबन बारह जिलों में घुसपैठियों को पहचानने के लिए दिशा निर्देश जारी कर दिए गए हैं। आखिर Odisha में घुसपैठियों को ढूंढने के लिए लंबी चौड़ी कार्यवाही क्यों करनी पड़ रही है और क्या है मोहन मांझी का प्लान, जो बताएंगे छिपे हुए घुसपैठियों की पहचान। सीएम मांझी ने कलेक्टर और पुलिस अधिकारी तहसील स्तर की टीम बनाने, निवेशियों के कागजों की जांच करने, जांच रिपोर्ट को सरकार तक पहुंचाने, समंदर से सटे इलाकों में चौबीस घंटे गश्त, नदी किनारों पर अठारह नए थाने बनाए जाने का निर्देश दे दिया है।
राज्य में तीन हजार सात सौ चालीस घुसपैठिए रह रहे।
इन तैयारियों का मकसद है Odisha में घुसपैठियों की पहचान करना, उनकी सही संख्या का पता लगाना। खुद मुख्यमंत्री ने विधानसभा में जवाब देते हुए बताया कि राज्य में तीन हजार सात सौ चालीस घुसपैठिए रह रहे हैं। इस संख्या को जिले के हिसाब से बांटा भी गया है। सबसे ज्यादा घुसपैठिए केंद्रपाड़ा जिले में है। यहां सरकार को सोलह सौ उनचास घुसपैठियों के रहने की जानकारी मिली है। जगत सिंहपुर में एक हजार एक सौ बारह घुसपैठियों की पहचान की गई है। सरकार के अनुसार मलकानगिरी में छह सौ पचपन घुसपैठिए हैं, भद्रक में एक सौ निन्यानवे घुसपैठिए हैं और नंबरपुर में एक सौ छह घुसपैठियों की मौजूद होने की जानकारी है।
Odisha सरकार ने अभियान की शुरुआत की।
सरकार को आशंका है कि घुसपैठियों की संख्या इससे ज्यादा हो सकती है। इसी वजह से Odisha सरकार ने अभियान की शुरुआत की है। लेकिन विपक्षी कांग्रेस का कहना है कि सिर्फ कागजों पर प्लान बनाने से कुछ नहीं होगा, इस दिशा में जल्द कदम उठाए जाने चाहिए। सत्ता पक्ष और विपक्ष घुसपैठियों की पहचान करने के प्लान पर सहमत है, लेकिन Odisha में घुसपैठियों को पकड़ने के लिए अभियान बीजेपी सरकार आने के बाद ही शुरू हुआ है। जिसके बाद सवाल ये भी पूछे जा रहे हैं कि Assam से लेकर Odisha तक सिर्फ बीजेपी शासित राज्यों में ही घुसपैठियों को पकड़ने या पहचानने की कोशिश की जा रही है।
बीजेपी शासित राज्यों में ही घुसपैठियों के खिलाफ कार्रवाई क्यों?
सिर्फ बीजेपी शासित राज्यों में ही घुसपैठियों के खिलाफ कार्रवाई क्यों? बारपेटा की घटना से इसी सवाल से जोड़ते हुए एक ट्वीट असदुद्दीन ओवैसी ने किया, जिसमें लिखा था, अगर इस साल जनगणना के साथ एन आर सी को लागू करने की कोशिश की गई तो बारपेटा जैसी तस्वीरें देश के अलग अलग हिस्सों से सामने आ सकती हैं। इसी वजह से तेलंगाना समेत कुछ दूसरे राज्यों ने जनगणना के साथ एन आर सी की गणना का विरोध किया है। बारपेटा की घटना पर ओवैसी ने एक साथ दो दांव खेलने की कोशिश की है। एक तरफ उन्होंने मुसलमानों के अंदर दोबारा एन आर सी को लेकर संशय पैदा किया है और दूसरी तरफ घुसपैठियों को लेकर संवेदनाएं भी व्यक्त की हैं। यही वो एजेंडा है जिस पर बीजेपी लगातार मुखर रहती है। आखिर घुसपैठियों की हिम्मत क्यों, घुसपैठियों से हमदर्दी क्यों है?
क्या है अट्ठाईस घुसपैठियों को ट्रांजिट भेजने का मामला?
Assam में धर्म के नाम पर राजनीतिक बहस शुरू हो गई है। यहाँ मुसलमानों को लेकर विवाद थमता नजर नहीं आ रहा है। बीते दिन अट्ठाईस संदेहास्पद मुसलमानों को डिटेंशन कैंप में भेजे जाने से और एक विवाद छिड़ गया है। दरअसल Assam के बारपेटा जिले में अट्ठाईस मुसलमानों को ग्वालपाड़ा के डिटेंशन कैंप में उस वक्त भेजा गया जब वो लोग पुलिस अधीक्षक के कार्यालय आए थे। जानकारी के मुताबिक बारपेटा जिले के विभिन्न क्षेत्रों के अट्ठाईस लोगों को पुलिस थाने में बुलाया गया था, जिसके बाद सभी को पुलिस अधीक्षक कार्यालय ले जाया गया और फिर एक बस में बिठाकर सभी को ग्वालपाड़ा स्थित डिटेंशन कैंप भेज दिया गया। बताया जा रहा है कि इन लोगों के पास भारतीय कागजात नहीं थे। इन सभी को Assam पुलिस द्वारा विदेशी नोटिस दिए गए थे। साथ ही ये मामला विदेशी न्यायाधिकरण को भेजा गया था। कई सुनवाई के अंत में इन्हें विदेशी घोषित कर दिया गया, जिसके बाद सभी अट्ठाईस लोगों को डिटेंशन कैंप भेज दिया गया।
मुस्लिम संगठन के नेताओं ने जताई नाराजगी।
वहीं मामले को लेकर मुस्लिम समाज के लोगों में खासा नाराजगी देखी जा रही है। स्थानीय मुस्लिम संगठन के नेताओं ने इस पर आपत्ति जताई है। उनका कहना है कि सरकार केवल मुसलमान को टारगेट कर रही है और हमारे लोग विदेशी नहीं हैं। संगठन के नेताओं ने कहा कि उनका आधा परिवार भारतीय नागरिक है, तो फिर वो लोग विदेशी कैसे हो गए। नेताओं ने सरकार से सवाल किया कि सरकार विदेशी की पहचान की बात करती है तो वो लोग ये जानना चाहते हैं कि अब तक सरकार ने कितने विदेशियों की शिनाख्त की है, इस बात का खुलासा करे। इस मामले पर Assam मुस्लिम स्टूडेंट्स यूनियन के चीफ आशिफ रब्बानी ने कहा कि अट्ठाईस सौ लोगों को फॉरेन ट्रिब्यूनल के जरिए डिटेंशन कैंप में रखा गया है, जो पूरी तरह से गलत है। उन्होंने कहा कि डिटेंशन कैंप में रखे गए सभी लोग भारतीय हैं और उनके पास भारतीय होने के पूरे दस्तावेज भी हैं। उन्होंने ये भी कहा कि इस मामले को लेकर आने वाले दिनों में आंदोलन करेंगे। वहीं दूसरी तरफ गुवाहाटी हाईकोर्ट की सीनियर वकील रेजावल करीम ने Assam की पार्टी संगठन से इन अट्ठाईस लोगों को हर संभव मदद देने की भी अपील की है।
Assam में घुसपैठियों की बढ़ती संख्या।
Assam में लगभग अड़तालीस हजार घुसपैठियों की पहचान की गई है। इन घुसपैठियों की पहचान बीते लगभग साढ़े चार दशक में की गई है। राज्य में घुसपैठियों के संबंध में ये जानकारी Assam सरकार ने दी है। ये जानकारी Assam विधानसभा में दी गई है। Assam विधानसभा में सरकार ने घुसपैठियों पर पूछे गए एक प्रश्न के उत्तर में बताया है कि राज्य में उन्नीस सौ इकहत्तर से लेकर दो हज़ार चौदह के बीच सैंतालीस हजार नौ सौ अट्ठाईस घुसपैठियों की पहचान की गई है। इन लोगों को राज्य के फॉरेन ट्रिब्यूनल ने विदेशी घोषित किया है। Assam विधानसभा में मुख्यमंत्री और गृह मंत्री Himanta Biswa Sarma ने बताया कि इन सैंतालीस हजार नौ सौ अट्ठाईस विदेशी लोगों में से सत्ताईस हजार तीन सौ नौ मुस्लिम हैं, जबकि बीस हजार छह सौ तेरह हिंदू हैं, यानी कुल घुसपैठियों में छप्पन प्रतिशत मुस्लिम हैं।
राज्य विधानसभा में दी गई जानकारी के अनुसार सत्ताईस हजार तीन सौ नौ मुस्लिम घुसपैठियों में सबसे अधिक चार हजार एक सौ बयासी जोरहाट जिले में, जबकि तीन हजार आठ सौ सत्तानवे मुस्लिम गुवाहाटी शहर में पहचाने गए हैं। डिब्रूगढ़ में दो हजार सात सौ बयासी लोगों को मुस्लिम घुसपैठिया बताया गया है। इसके अलावा होजराई, सिवासनगर, नगांव और कछार में भी दो हजार से अधिक मुस्लिम घुसपैठियों की पहचान हुई है। इसके अलावा भी Assam के कई जिलों में मुस्लिम घुसपैठियों को पहचाना गया है। वहीं बाहर से आने वाले सबसे अधिक हिंदुओं की संख्या कछार, गुवाहाटी और लखीमपुर जैसे जिलों में है। साल उन्नीस सौ इकहत्तर से घुसपैठियों की पहचान किए जाने के पीछे साल उन्नीस सौ पचासी में राजीव गांधी की सरकार के दौरान किया गया Assam स्क्वाड है। इस समझौते को Assam के छात्र नेता प्रफुल्ल कुमार महंत और भारत सरकार के बीच किया था। इस समझौते के अनुसार उन लोगों को घुसपैठिया माना जाएगा जो अवैध रूप से राज्य में साल उन्नीस सौ इकहत्तर में घुसे हैं। ये समझौता Assam में घुसपैठ को लेकर हुए छात्र आंदोलन के बाद किया गया था।
Assam में बांग्लादेश के रास्ते होने वाली घुसपैठ बड़ा मुद्दा रहा है। इसी को लेकर मुख्यमंत्री Himanta Biswa Sarma ने भी बताया था कि राज्य की बहत्तर प्रतिशत जनसंख्या असमी भाषा है, जबकि अट्ठाईस प्रतिशत बंगाल बोलते हैं। इसी के साथ आपको बता दें कि Assam सरकार ने प्रदेश में बाहरी घुसपैठ और Assam की संस्कृति को बचाने को लेकर आश्वासन भी दिया है। पहले मानवता के नाम पर घुसपैठियों का समर्थन किया जाता था, अब लिबरल जैसे शब्दों का इस्तेमाल कर घुसपैठियों के लिए माहौल तैयार किया जाता है। यही वो सोच है जिसकी वजह से आज भारत में लाखों घुसपैठिए घुस आए हैं, जो न सिर्फ देश की सुरक्षा बल्कि सामाजिक ताने बाने के लिए भी खतरा बन गए हैं। इसी के साथ आपको बता दें कि।
समुद्री रास्ते से Odisha में घुसपैठ कर रहे बांग्लादेशी।
Odisha के कानून मंत्री पृथ्वीराज हरिचंदन ने कहा कि पड़ोसी देश में अशांति के बाद समुद्री मार्ग से तटीय राज्य में बांग्लादेशियों के प्रवेश की कोई रिपोर्ट नहीं है। उन्होंने कहा कि Odisha में अवैध रूप से रह रहे बांग्लादेशियों की पहचान की जाएगी और उन्हें उनके देश वापस भेजा जाएगा। पुलिस ने बताया कि भारतीय नौसेना, तटरक्षक बल और Odisha मरीन पुलिस द्वारा समुद्र तट पर कड़ी सुरक्षा बनाए रखी जा रही है। पड़ोसी देश में राजनीतिक उथल-पुथल के मद्देनजर समुद्री मार्ग से बांग्लादेश से घुसपैठ की संभावना पर पत्रकारों के प्रश्नों का उत्तर देते हुए हरिचंदन ने कहा कि मुख्यमंत्री मोहन चरण मांझी ने तटरक्षक बल और Odisha समुद्री पुलिस दोनों को इस तरह के प्रयासों को रोकने के लिए समुद्र तट पर गश्त लगाने का निर्देश दिया है। Odisha पुलिस ने कहा है कि राज्य की चार सौ अस्सी किलोमीटर लंबी तटरेखा तीन स्तरीय सुरक्षा जांच के दायरे में है। पहले पांच समुद्री मील की सुरक्षा Odisha की समुद्री पुलिस द्वारा की जा रही थी, जबकि पांच समुद्री मील और तट से अस्सी किलोमीटर दूर देश की समुद्री सीमा के बीच के जल क्षेत्र का प्रबंधन तटरक्षक बल द्वारा किया जा रहा है। और इसी के साथ अब Odisha के सी एम ने भी एक्शन ले लिया है। इस मुद्दे पर आपकी क्या राय है, कमेंट सेक्शन पर हमें जरूर बताएं। बाकी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए capital TV.